जैहिन दोस्तो टिनन 24 नीज़ नाकपूर में आपका इस्तिखबाल है जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने नुमानी पैथलोजी लैब के नाम से एक किफायत दामों में एक लैब खोली गई है यह राहिमान फॉंडिशन नाकपूर जो के मौलाना सज्जाद नुमानी साहब की सरपरस्ती में चल रहा है यह आज के इस दोर में बहुती बड़ा और अच्छा अहम कदम है जो इस महगाई के दोर में और इस बस्तिया चार के दोर में लोगों की जो लैब के नाम पर मार्केट में काला बाजारी और ज्यादा पैसे आइठने का काम चल रहा है उससे हम और आप हर लोग दोचार है सता का तूसरा कारकाल और सवाल अभी विपक्श से ताकत हो जिसके हाथ में पूलीस हो संस्थाएं हो और मीडिया जिसके सामने नत मस्तक हो सवाल तो इस से होगा ना हम लेकर आएं खबरों का एक ऐसा शो जिसमें सवाल होंगे सीधे पेलाग और बेबाक उनसे जो सवालों से बच्टे हैं जिनके हाथ में ताखत है आप इस पैथोलोजी लैब की ओपनिंग में आए गेश्ट की हैसियस है तो आपको कैसा लगा यहां अगर मतलब क्या इस चीज की किस हद तक ज़रूरत थी और इसे क्या क्या फायदा होने वाल पाउंडेशन और उनके पुरी टीम को इनोंने काम को अंजाम दी तर टीनन ट्यन्टीफूर नाक्वी में आपका इस्तिक्वाल है जैसा कि यहां पर आप एक गेश्ट की हैसियत से आए और आपके सामने जो अभी इप्तिता हुआ पैथोलोजी लैप को तो इस बारे में आ पहरे ख्याल क्या है अपका नाम बता है मेरे नाम अनवर जलीन है जी यह आपका पेशा मैं रिटायर प्रिंस्पल वो वेनमसी सानिफरेजी पुरी कॉलेश से रिटाट होगे है मेरे रजजी घर्वों काम इसका तालुक खितमते खल्ग से हैं वो एन अबादत से हैं और प फॉर्माएं के मन गतला नफसं बे खेर नफसीनौ फशादिन कि लडर्थ तकानन मा कटला नास जमीया वो मन अखियाहा पकानन मा अखियानास जमीया इस शथ ने इस शिए कि किसी इस शथ कर नहा कत्व किया अमलान उसने पुरी इंसानियत का तर्फूस किया दोस्तों जैसा कि आपको मैंने भी बताया कि रहमान फॉंडिशन के जानिप से ये पैथालोजी लैब की शुरुआत आज की गई है हमारे वसीम भाई जो इसके रहमान फॉंडिशन के जिम्मेदार भी है माशालला यह आपको बताएंगे कि इनका इस लैब खोलने का मकसद क्या है और इससे क्या-क्या फाइदा हो सकता है हाँ हम्हां और सुष्रोंडिया इस उचाँ है कि हो और से अचान इस हम इस तो का मेंने तुरुआ करना नारे। आपका स्वागत है सर आपका नाम तो सर जैसा आप यह अभी ओपनिंग में आए पाइथालोजी लेप का अभी उधाटन हुआ हमाई सामने तो गेश्ट की हैसियस से आप आए तो आपको कैसा लगा मतलब यहां आने के बाद में कि इसकी किस हद तक जरूरत थी इस चीज़ की और इससे क्या क्या फाइदे होने वाले और मतलब आपका इधारे खयाल क्या है जिसकी जरूरत थी हमारे हाँ वह बहुत बड़ा काम लोगों ने किया है हम तो दुआ भी करते अल्ला इंको जजाश है और यह कावं के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है क्योंकि इस लाइन के अंदर जो है बहुत तुटमारी है इतना बड़ा कादम उठाया और इतना ब